क्या मशूर यूट्यूबर एलविश यादव गमला चोर है ऐसा इसलिए क्योंकि ट्विटर पर एक ट्रेंड चलाया जा रहा है और ये दावा किया जा रहा है कि गुरुगराम में हुई गमला चोरी में इस्तमाल की गई गाड़ी एलविश यादव की है गुरुगराम पुलिस ने भी इस पूरे मामले में कारवाई करते हुए गमला 400 आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है दिखाएंगे आपको आगे कि गुरुगराम पुलिस ने क्या किया है खुलासा नमस्कार मैं हूं सुनी लियादव और आप देख रहे हैं गुरू गुराम नियूज जैसा आप लोगों को पता ही है कि दो दिन पहले दिल्ली गुरू गुराम बॉर्डर पर G20 सम्मिट के लिए लगाये गए पौधो की चोरी करते हुए कैमरे में दो शक्स कैद हुए और इस पूरे मामले को अब मशूर यूट्यूबर एलविश यादव से जोड़ कर देखे जाने लगा है और ट्वीटर पर इसके लिए एक स्पेशल ट्रेंड भी चलाया जा रहा है यहां तक की दावा किया जा रहा है कि मशूर यूट्यूबर एलविश यादव गमला चोर है क्योंकि एलविश यादव ने चोरी में इस्तमाल की गई इसी गाड़ी का जो की गमले उठाकर अपनी गाड़ी में रख रहा है गुरुगराम पुलिस का कहना है कि मनमोहन यादव के साथ साथ जो दूसरा शक्स जो की जमीन से गमले उठा रहा है उसकी भी पहचान कर ली गई है और उसकी पहचान गुलाब सिंग के रूप में हुई है जो की गुरुगराम में GMDA का एक अधिकारी है आप देखिए कि एक सरकारी अधिकारी ही सडकों से गमले चोरी करके यहां से लेकर जा रहा है इसके अलावा एक महतवपूर जानकारी और आपको देदे कि जो यह सोंदेर्य करन कराया है उसका जिमा भी GMDA के ही पास है गुरुगराम पुलिस ने कहाया कि चोरी किये हुए 10 गमले और चोरी में इस्तमाल की गई किया कारनीवल कार जो की 40 लाख रुपे की है उसको गुरुगराम पुलिस ने जब्द कर लिया है मुक्य आरोपी जिसका नाम मनमोन यादव बता गया है गुरुगराम के गांधी नगर के रहने वाले है और उनको ठाने से ही जमानत दे दी गई महीं गुरुगराम पुलिस ने ये भी साफ किया है कि इस पूरी चोरी से यूट्यूबर एलविश यादव का कोई लेना देना नहीं है ना ही ये गाड़ी YouTuber एलविश यादव की है बलकि ये गाड़ी एलविश के दोस्त की है और जो मुक्य आरोपी है वो एलविश के दोस्त के फादर है इसलिए कभी न कभी एलविश यादव ने इस गाड़ी का इस्तमाल किया होगा और अब लोग सोशल मीडिया पर गलत किया गया तो उससे पता चलेगा कि वो कौन लोग है और उनमें से जो एक एक मनमोहन उसको कल शाम को ही ग्रिफ्तार कर लिया गया और जो चोरी हुए गमले थे वो जो गाड़ी दोस्त में यूज़ की गए थी उन दोनों को सीज़ कर लिए क्या कुछ मंशा थी सब क्यों चुराए गए गमले अब मंशा तो गमले हैं क्या मंशा हो सकते कोई क्या क्या सकते है इसमी लेकिन शायद संदर लग रहे थे और साथ में जोनके सेकें अक्यूस्ट है और नवाप सिंग है वो जीमडी का इक उफिश है वो कहां पर इतनाते से इसमें अलविश यादव का नाम आ रहा है कि अलविश यादव भी इस पूरी इतना में शामिल था क्या जो की यूट्यूब इंफ्लॉएंसर है वो इस गाड़ी में था ने ऐसा कुछ नहीं है जो यह मनमोहन है जिनकी गाड़ी है इनका जो लड़का है उसका वो दोस्त है तो उसने कभी इनकी गाड़ी यूज कियोगी अपने यूटूब एको चैनल बनाने के लिए अदर्वाइस उसका यहां को रहा है यानि एलविश यादव का कोई इन्वोल्मेंट नहीं है सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल होते ही GMDA ने गुरुगराम पुलिस को शिकाय गुरुगराम पुलिस कितना जल्द सरकारी अधिकारी पर भी ऐसा ही एक्शन लेती है इस खबर के बारे में आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर दीजेगा साथी साथ आप इस खबर को जरूर शेयर कीजेगा ताकि सभी लोगों तक सही जानकारी सही समय पर पहुंच पै नमस्का